नमस्कार दोस्तों, Welcome to Knowledge EBC, मैं हूँ निखेल, हम लोग इस वाले वीडियो में डिसकस करने वाले हैं, Acid Based Chart, जो की Class 10 Science का Chapter No.2 है, इससे जो Related MCQ है, Important MCQ जो Exam Point of View से काफी Important है, उसको हम लोग इस वाले वीडियो में डिसकस करने वाले, तो चलिए, सुरू करते हैं, तो पहले को इसमें बदल देता है, यह दिहाम रखना है, Blue में बदल देता है, Its pH is likely to be, तो इसका pH क्या होगा, देखें, काफी confusion होता है, Red Litmus को Blue कौन सा Acid बदलेगा की Base बदलेगा, तो इसको पहचानने का तरीका है, Base होता है, Base का Asperring क्या होता है, B, A, A, C, ठीक है, तो Base Blue कर देता है, तो यहाँ पर Example पकड़ने का तरीका है, Litmus पेपर को identify करने का तरीका है, जो Base होगा, वही Blue करेगा, ठीक है, आप तो Red कौन सा करेगा, तो Acid Red को करेगा, तो Confusion होता है, Acid Blue करता है, Red करता है, Base Blue करता है, Red करता है, तो इस तरह का Confusion का Example में हो जाता है, कभी-कभी, तो अगर अजित आपको आता है, तो सही बात, है अगर Confusion हो जाता है, तो याद रखने का तरीका कैसे है, यह Trick है, Base, Blue करता है, B से Base, B से Blue, ठीक है, तो B जो है, वह यादरखना है, Base, Blue कर देता है, तो यहाँ पर बता prior है, सोलूशन जो है, Red chamissage BJ को Blue कर रहा है, मतलब की पक्का बात ह अगर 14 के तरफ जाएंगे तो 7 से उपर का नंबर कौन सा है इसमें देखना पड़ेगा तो 1 नहीं है, 3 नहीं है, 7 नहीं है, 9 नंबर यह आंसर हो जागा, सीधा सीधी, ठीक है, इतना आसान कोशन था, इसको घुमा के दिया वा है, कि PhD दे दिया, उसके बाद पूछ रहा है कि रेट लिटमस पेपर को ब्लू कर दे रहा, तो बताई है, यही कोशन था ना, तो इस कोशन का सबसे अच्छा तरीका है कि क्या बना रहा, ब्लू कर रहा है, ठीक है, तो ब्लू कहों सा करेगा, बेस करेगा, बेस क्या होता है, 7 से उपर वाला, 7 से उपर वाला में, यहाँ आप 9 है, 9 कर सकते हैं, ठीक है, दूसरा कोर्षन देखते है, A solution turns blue red mess bed, देखे, उसी कोर्षन का उल्टा कोर्षन है, यहाँ पर red कर रहा है, red कर रहा है, pH is likely to be, इसका मतलब red कर रहा है, तो पक्की बात है, यहाँ पर acid है, acid होगा, तो 0 से 6 के 7 से नीचे होगा, इसका pH, ठीक है, तो 7 से नीचे वाला pH कौन सा है, यहाँ पर 6 सम को देख रहा है, तो 6 इसका answer हो जाएगा, तो इस तरह का question को आप देखते हैं, आप बना सकते हैं, काफी important भी रहता है, काफी confusing रहता है, लेकिन आपको पकड़ना है, जिए और कितना भी चला जाए, ठीक है, 0 तर चला जाए, तो वहाँ पर 6 है, यहाँ पर option दिया है, वह तो 6 है, यहाँ पर answer सही हो जाएगा, यह सब चीज अगर अलग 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 हम लोग डालते हैं, जैसे वहलिदा अश्म को अगर हम लोग अलग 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 आएगा, तो वैसे सबस्टान्स जिसके एसिर और बेस के कारण, उनका order change हो जाता है, उसको all factory indicator कहते हैं, ठीक है, तो order change indicator है, इसका option A वाल option हो जाएगा, what happens, next question है, what happens when a solution of base is mixed with a solution of acid in a test tube, एक test tube है, उसमें acid के solution को base के solution से मिला गया, या base के solution को acid के solution से मिला गया, तो acid और base जब मिलता है, salt produce होता है and water produce होता है, उसके साथ हीट भी निकलता है, ठीक है, तो यह चीज हम जानते है, यह चीज होता है, तब यहाँ पर देखते है, question कही यह part है, 1, 2, 3, 4, उसके बाद जो option है, A, B, C, D, इसमें समय चूज करना, तो पहले question का part पहले यह 4 को पढ़ लेते है, temperature of the solution decreases, नहीं, decrease नहीं होता है, temperature बढ़ता है, temperature of the solution increase, हाँ, यह सही है, ठाट statement है, temperature of the solution remains same, temperature remains same नहीं होता है, temperature हमेशा यहाँ यहाँ बढ़ता है, salt formation यहा यहाँ पर takes place होता है, temperature बढ़ता है, second and fourth option कहाँ पर, second and fourth option D, इसका सही option D हो जाएगा, fifth question के तरफ करते है, name the gas evolve when the acid react with metal, ठीक है, कौन सा gas evolve होता है, जब कोई acid react करता है, base के साथ, acid react करता है, metal के साथ, यहाँ पर हम react करा देते हैं, metal को, यहाँ पर हम लोग zinc ले लेते हैं, इस acid हो गया, H2SO4 और zinc हो गया, zinc metal हो गया, तो यहाँ पर बना जाएगा, हमारा zinc sulfate, zinc ZNSO4 plus H2, यहाँ पर gas बाहर निकलेगा, ठीक है, यह solution में आ जाएगा, और यह बाहर gas निकलेगा, तो कभी भी metal और acid आपस में react करता है, तो hydrogen gas बहार निकलता है, यहाँ पर सही option हो जाएगा oxygen, fluorine, hydrogen carbon dioxide दिया वा, तो इस सही option है आपके hydro जैसे जाएगा, फटे कोशन के तरफ बढ़ते हैं, what is found when zinc reacts with sodium hydroxide, zinc अगर sodium hydroxide देख करता है, तो क्या बनेगा, reaction करके देख लेते हैं, सबसे अच्छा देगा, इस तरह कोशन में आपके time waste नहीं करना, आपका time सबसे इन पॉर्ट जाएगा, zinc, तो यहाँ पर हमारा बन जाएगा, sodium NAZNO2, sodium zincate यहाँ पर बनेगा, और इसके साथ hydrogen gas निकलेगा, ठीक है, reaction को balance कर दोते हैं, यहाँ पर 2NAOH हो जाएगा, तो sodium zincate बन गया यहाँ पर, और hydrogen gas यहाँ पर बाहर निकलेगा, तो यहाँ पर हमारा option हो गया, option जो B है, sodium zincate and hydrogen gas, यह दोनों जो निकलेगा, यहाँ पर हमारा product बन रहा है, तो option यहाँ पर B हो जाएगा, ठीक है, इस तरह का मैंने पूरा option पढ़ने की ज़रोती नहीं, यह डिरेक्ट आपको पढ़ना है, कौन सा आपका reaction लिख लो, और reaction में क्या product बन रहा, वो आप लिख लिख लि calcium carbonate के solution है, उसमें excess of carbon dioxide pass होगा, तो क्या बनेगा, आपका option यहाँ पर हो जाएगा, calcium oxide is form, calcium hydroxide is form, calcium bicarbonate is form, no reaction टेक्ट इस तरह का question है, तो reaction ही सिधे लिख लेते हैं, तो calcium carbonate था, ठीक है, तो calcium carbonate था, यह CACO3, यह एक्सेस calcium carbonate in water था, ठीक है, इसमें excess of carbon dioxide को pass किया गया, ठीक डालेंगे, तो कौन सा reaction बनेगा, यहाँ पर बनता है calcium bicarbonate, ठीक है, CAHCO3, ठीक है, calcium bicarbonate यहाँ पर form होगा, ठीक है, अब यह आपको reaction को आप balance कर लिजेए, यहाँ पर CO3, यह reaction, यह product बनेगा, calcium bicarbonate का, तो यहाँ पर यह वाला product हमारा बनके आएगा, ओके, तो यहाँ पर calcium bicarbonate is form, तो calcium bicarbonate option C में है, तो सीजेस यह answer लिखेंगे, और देलेंगे, जब भी excess of carbon dioxide pass होता है calcium carbonate थे, तो calcium bicarbonate form होता है, ओके, name the ion generated by the bases in water, अगर base को water में dissolve करेंगे, तो कौन सा ion generate होगा, hydrogen ion, hydronium ion, hydroxide ion, या no ion generated, तो example के साथ देख लेते हैं, तो NaOH हो गया, एक base हो गया, इसको अगर हम लोग IQA solution में डालेंगे, IQA solution में डालते हैं, तो क्या बनेगा, यहाँ पर sodium ion ion और हैं aion IQA solution में जाएगा, ठीक है, अग पलस OH ion जो negative होगा, यह IQA solution में जाएगा, ठीक है, तो यह sodium ion और hydroxide आयन के form में यहाँ पर तूट जाएगा अगर हम ज़रुस्तो वाटर में dissolve करते हैं तो ठीक है वाटर में डालेंगे बेस को तो क्या आता है तो यहाँ बेस है sodium hydroxide तो यह sodium आयन और hydroxide आयन के form बनेगा तो यहाँ पर hydroxide आयन जो options है यह हमारा option सही हो जाने है पिएज और प्योर ब्लड का प्योर ब्लड का प्योर ब्लड का पिएज कितना होता है तो यह जह है यह यह आपका knowledge based question आजाता है अगर आपको इसमें पता है इसका अंसा तो आप correctly बना दोगे अगर नहीं पता है तो आप इसमें फल्ट जाओगे यह आप तरफ से नहीं बनेगा तो इस step question का सीधे आपको रख्टा मार के याद करके रखना है कितना होता है तो इसका सही option होता है 7.4 selecting basic होता है blood तो 7.4 इसका pH होता है in terms of acid strength, acid strength के terms में which of the following is the correct increasing order तो acid strength के form पे कौन सा correct increasing order तो इस तरह का option में दिया हुआ है आपका water है acetic acid hydrochloric acid ठीक है और यही तीनों का आगे पीछे करके दिया हुआ है तो इस तरह का question में देख लेना है कि हमारा तीन content है यहाँ पे water है तीन strength पूछ रहा है ठीक है तो यहाँ पर हम जानते हैं कि जो water है वो तो neutral होता है ओके अब बात हो गई acetic acid और hydrochloric acid तो hydrochloric acid strong acid हो जाता है कैसे strong acid वो सारे acid हो जाते हैं जो metallic acid होते है ठीक है तो option A यहाँ पर सही हो जाएगा water सबसे increasing water हो देखेंगे अगर acidity की तो सबसे कम हो गया water उससे जादे हो गया acidity की तो उससे जादे हो गया hydrochloric acid our work within the pH range हो हमारा body कि इस pH range में पूरा work करता है तो इसका सही option हो जाता है option C 7.0 to 7.8 option में confusion करने के लिए आगे बीचे देगा लेकिन आप इसको रटके जाओ तो इसका option आप से बन जाएगा 7.0 to 7.8 के बीच में होता है terminant जो की इंगली होता है जिसको हिंदी मोड़ते है is a natural source of which acid तो इसमें कौन सी acid पाई जाती है ठीक है तो इसमें option आपके दिये हुए acetic acid citric acid tartaric acid या oxalic acid तो इसका सही option हो जाएगा tartaric acid ठीक है याद रखने का भी तरीका असान है terminant से है तो tartaric acid याद रख सकते है इनिशल लिट और इसका इनिशल लिटर ठीक है तो इसका आंसर tartaric acid हो जाएगा तो इसका आपके आपके याद रखना है टमाटो में oxalic acid होता है अगला question जबाद रहता है what is the what is produced when chlorine react with dry salt like calcium hydroxide के साथ इसके साथ अगर chlorine reacts करेगा तो क्या बनेगा common salt बनेगा baking soda बनेगा washing soda बनेगा या फिर bleaching powder बनेगा तो reaction करके देख लेता है क्या बनता है यहाँ पर बोलता है कि calcium hydroxide है इसके साथ react करना है CAO2 के साथ अगर हम लोग chlorine को react कराएंगी तो क्या बनेगा यहाँ पर हमारा बनता है bleaching powder बनेगा बनेगा साथ साथ यहाँ पर हमारा water बनता है तो यहाँ पर सही answer इसका हो जाएगा bleaching powder okay what is brine, brine क्या होता है इसके options दिये हुए है aqueous solution of sodium fluoride, aqueous solution of sodium carbonate, aqueous solution of sodium hydrophed या फिर aqueous solution of sodium bicarbonate तो आप लोग को जान करी होना चाहिए brine solution होता है वो sodium fluoride का water में अगर हम लोग dissolve करते हैं तो उसको हम लोग brine solution करते हैं तो NaCl जो भी common salt होता है NaCl को अगर हम लोग water में dissolve कर देते हैं तो वो जो solution बनता है उसको हम लोग brine solution कहते हैं तो इसका option हो जाएगा option a next question के तरह बढ़ते है sodium hydroxide is a weak base पहला option हो गया weak base, weak acid, strong base, strong acid ठीक है तो sodium hydroxide NaOH ठीक है यह क्या है strong acid है strong base है सबसे पहले तो यह base है ठीक है तो acid वाला खतम हो जागा यहाँ ठीक है उसके बाद यह strong base है कि weak base है तो metal लगा हुआ है इसका option a हो जाएगा ठीक है अब बात करेंगे mild non-corressive base salt की यहाँ पर देहां दीजिए non-corressive basic salt तो सबसे पहले यह आप देखना है salt होना चाहिए basic भी होना चाहिए और non-corressive भी होना चाहिए ऐसा कौन सा एग्जाम्पल अप्शन है calcium hydroxide CAOH NaCl sodium hydroxide NaOH और sodium bicarbon NaHCO3 यह चार ओप्शन दिए वहाँ इसमें non-corressive basic salt तो यहाँ बोला है तो salt होना चाहिए ठीक है तो calcium hydroxide तो salt है यह तो base है यह तो होगा नहीं अब बजिया sodium chloride और sodium bicarbonate यह दोनों हमारा salt है ठीक है लेकिन यहाँ पे strong acid और strong base के साथ react करके जो salt बनता है वो neutral बन जाता है लेकिन strong acid और weak base के साथ जो react करके यह थोड़ा सा neutral होगा लेकिन यहाँ पे बात करें है sodium bicarbonate sodium bicarbonate बनने के लिए जो bicarbonate hydrogen bicarbonate है वो weak base में आ जाता है इसलिए sodium bicarbonate जो हो जाता है यह non-corrhizal भी होगा और basic होगा थोड़ा सा यह basic nature यहाँ पे सो करेगा क्योंकि यहाँ पे strong base लगा हुआ है weak acid है तो strong base होने के कार्म थोड़ा सा यह basic salt form करेगा तो इसका सही answer हो जागा option b sodium bicarbonate क्या चीज का बना होता है calcium phosphate calcium carbonate calcium oxide या फिर potassium का इसका सही answer हो जाएगा calcium phosphate का बना होता है तोट का जो इनामल होता है वो calcium phosphate का बना होता है थैंक्यू मेरे मच वीडियो आप अच्छा लगा तो लाइक से हो सब्सक्राइक मिलते हैं अगले वीडियो वीडियो